हेलो आज हमें करना एक्साइज 1.2 और एक्साइज 1.2 में फ्रम क्कॉशन नम्र 6 करना है ठीक है जो प्रिविएस वीडियो था पार्ट 5 मैंने उसमें क्कॉशन नम्र 12 क्कॉशन 5 करवाया था डिटेल में मैं कहां बता चुका हूँ, इंट्रोड़क्शन है, ठीक है, तो चाहिए हम कुशन नुबर 6 करते हैं, कुशन 6 देखते हैं, 6 में given, आपका यहाँ पर set a, set b given है, और function यहाँ पर define है आपका a to b, show that f is a 1-1 function, ठीक है, बहुत simple question है, अगर आपने previous video या introduction देख रखेंगों, तो यह सारी question समझे करवाने जोद भी नहीं पड़ेगी, ठीक है आप अराम से कर सकते हैं, question में कह रहा है कि हमारा function a to b पर define है, ठीक है, और set a में आपका element है, 1, 2, 3, और set b में जो element है, आपका 4, 5, 6, 7, a, function क्या given है, 1 का 4 के साथ, 2 हमारा 5 के साथ में, 3 हमारा 6 से साथ में, बताएं क्या है हमारा, यह 1-1 है न, yes यह हमारा 1-1 है, ठीक है न, yes it is, 1-1 function, ठीक है न, हम लेट करेंगे, कि हमारा x1, x2, दो number है, जो दोनों बिलॉंग का कर रहा है, इस domain में, means real number पे, और उसके बाद हमें क्या करना है, f of x1 को equate करते हैं, किससे f of x2 से, और f of x1 मतलब कितना है यहाँ पहेगा, 3-4x1 होगा, equal to f of x2 के क्या मतलब होगा, 3-4x2, यह cancel होगी है, minus का 4x1, equal to minus 4x2, minus 4, minus 4, cancel x1, equal to, कितना होगी, x2 होगी है न, हम क्या करते हैं, x1, x2 बिलॉंग करते हैं, real number पे, real बिलॉंग नहीं करते हैं, domain, real number बिलॉंग किया, और f of x1 को equal करते हैं, f of x2 से, अगर बाद में x1, equal to x2 हो जाता है, तो हमारा क्या होता है, 1-1 function होता है, it is 1-1 function, it is 1-1 function, ठीक है, यह हमारा 1-1 है, question में क्या बोला है, 7 में, कि आपको बताना है, इनीचे इते following cases, state whether the function is 1-1 और on 2, on 2, और by objective, justify your answer, ठीक है न, by objective का मतलब ही हुआ कि यह 1-1 और on 2 दोनों होना चाहिए, अगर 1-1 on 2 नहीं होता है, तो फिर यह by objective नहीं होगा, 1-1 भी होना चाहिए और on 2 भी होना चाहिए, अगर दोनों होते हैं, तो ही function होना by objective होगा, तो यह तो हमारा 1-1 हो गिया, अब on 2 के लिए क्या करेंगे, देखो इसलिए मैंने बताया था आपको कि इसका introduction part बहुत important है, या previous part बहुत important है, वहाँए मैंने एक एक point को बहुत detail करके बताया है, और on 2 के लिए क्या करेंगे हम, रिलेट करेंगे हम, fx को हमने माल लिया y, यह हम on 2 के लिए काम कर रहें, ठीक है न, तो fx हमारा y is equal to कितना होगा, 3-4x, ठीक है, यह function of x है, इसे function of y मनाएंगे, तो minus का 4x को इधर कर दे, यह 3-y हो जाएगा, और यहाँ से x की value कितनी हैंगे, 3-y by 4, आप खुद बताएं यहाँ यहाँ पे, यह हमारा on 2 कब होगा, on 2 क्या होता है कि, यह real to real है, तो यहाँ भी real number है, यहाँ भी real number है, ठीक है न, तो यहाँ पर क्या हैगा, 0, 1, 2, 3, 4, 4.5, सब point में भी आएंगे, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 है न, 0, 1, 2, 3 है न, minus 1, minus 2, minus 3, अब यहाँ पर देखें, यहाँ पर y की, मतलब यह हमारा code domain है, code domain में जितने भी elements होते हैं, उस सबका pre-image बन जाए, तो हमारा क्या होता, on-to होता है, आप खुद बताएं, यहाँ पर जो भी values आप लेंगे, जो भी values य की लेंगे न, सबका pre-image बनेगा आपका, कोई भी एक value ले लो, ठीक है कि नहीं, suppose अपने y की value 0 लेते हो, 0 लेने पर कितना आएगा 3 by 4, 0 का पीछे में image हमारा बनेगा 3 by 4, क्योंकि हमारा real number है, 3 by 4 पीछे मिलेगा, अगर आपने y की value सबका जो 1 लेने तो 1 लेने पर कितना आएगा उता हो, 2 by 4 means 1 by 2, और 1 लोगे ते पीछे कहीं ने कहीं 1 by 2 होगा ही होगा पीछे हमारा क्या real number है, इन शॉट यहाँ पर जितने भी values है ना, सारी values का pre-image मिलेगा, ठेकर अगर अगर आपने part 4, introduction और part 5 जो हमने को शुरू 1, 2, 5 करवाया है ना, अगर वो आपने देख चुके होगे ना, तो आपको खुद बखुद लॉजिक डेबलब हो चुका होग कि on to क्या होता है, आप यहाँ मेंशन कर देना कि for all, y कि जितने भी value बिलॉग कर रही है real number पे, उसके लिए हमारा x भी बिलॉग कर रहा है, मतलब क्या होता है, अगर हमारा range agreement दोनों equal हो जाता है, तो हमारा on to है, यहाँ पर जितने भी element है, सबका pre-image कहीं होगा, 100% होगा, क तो हमारा equal हो जाता है core domain से, उससे हम क्या बोलते है, उससे हमोगे बोलते है on to function, तो yes, it is on to function, यह हमारा on to है, यह हमारा 1, 1 भी है, on 2 भी है, इसलिए हमारा bir objective है, यह हमारा kya है, बिलॉग है, X2 हमने दो element लिए हैं दोनों हमारा domain में belong कर रहा है ठीक है तो f of x1 equal to में कितना हैगा f of x2 f of x1 का मतलब यह हुआ यहाँ पर x1 डालो कि तो कितना हैगा 1 plus में x1 का square equal to x2 डालने पर कितना हैगा 1 plus में x2 का square 1 1 cancel हो गया x1 का square equal to x2 का square square root करने पर कितना हैगा x1 equal to plus minus max 2 होगा यह हमारा 1 1 नहीं हुआ 1 1 होने का condition किया था x1 equal to max 2 होना चाहिए बट यहाँ पर क्या हो गया यहाँ पर दू value जा गई x1 equal to max 2 आ गया और फिर कितना आ गया x1 equal to minus max 2 आ गया है मतलब यहाँ पर x1 और x2 दोनों अलग-अलग value आ गई क्योंकि अब यहाँ खुद देखे अगर practical आगर आप देखना चाहते है तो practically भी आप देख सकते है यह real number है यह 0 भी आएगा 1, 2, 3 है न minus 1, minus 2, minus 3 0, 1, 2, 3, 4, 5, minus 1, minus 2 ठीक है अगर suppose आपने x की value 1 put करोगे 1 put करेंगे यहाँ पर x की value 1 put करोगे पर देखने x की value 2 आएगे अगर आपने minus 1 put करो minus 1 का square भी कितना plus 1, 1 plus 1, 2, minus 1 पर भी कितना आ रहा है 2 आ रहा है मतलब आप plus 1 put करो तब ही 2 आ रहा है minus 1 पर भी 2 आ रहा है मतलब दो अलग-अलग element का same ही में जो रहा है तो यह हमारा 1, 1 होगा नहीं अब आता थी on to के लिए हम यह अपली देंगे it is not it is not 1, 1 यह हमारा 1, 1 नहीं है ठीक है ना आप यह मतलब देंगे यह fast करवा रहा हूँ ठीक है ना क्योंकि हमने इसके बारे में पूरी detail में बता चुका हूँ पीछे में और on to की बात करेंगे तो late कर लो fx को हमने माल लिए fx हमारा क्या y है तो y is equal to कितना आएगा आपको y is equal to 1 plus में x square तो x square is equal to में आपको कितना आएगा y minus का 1 ठीक है ना तो यहाँ से x की value कितने हैं कि plus minus under to y minus में 1 आप खुद यहाँ पर देखे खुद यहाँ पर देखे को y की हर एक value के लिए कुछ values की pre-image तो बनेगी लेकिन सारे values की pre-image नहीं बनेगी ठीक है ना जैसा अगर suppose मैंने यहाँ यहाँ पर y की value लिख दिया यहाँ पर minus का 1 ठीक है अगर मैं यहाँ पर y की value minus 1 डाल दूँ यहाँ मैं यहाँ पर y की value 0 ही डाल दूँ देखें कि यहाँ पर समझेंगे x की value कितनी है under root y minus का 1 है ठीक है अगर मैंने y की value 0 ले ली तो y की value 0 तो हमारा co-domain में belong कर रहा है belong कर रहा है 0 put करते ही यहाँ पर कितना हैगा 0 minus 1 root में negative हमारा पीछे belong करेगा यह नहीं क्योंकि हमारा real number है यह हमारा complex number यह imaginary number नहीं है ठीक है ना मतलब x की value root में minus 1 यह belong नहीं कर रहा है natural sorry real number पर इस वाले real number में means domain में belong नहीं कर रहा है y की जितने भी values है जो code domain में belong कर रहा है उन सब का pre-image नहीं हो रहा है कुछ का हो रहा है सब का नहीं हो रहा है selectively हो रहा है ठीक है जिसने आपर 2 है 2 का pre-image बन रहा है अगर मैं यहाँ पर x की value 2 डालूँगा तो यहाँ पर कितना है 2 पर आएगा 5 minus 2 पर भी 5 आएगा तो 5 का pre-image बनेगा बात समझ में आरी नहीं है बट यहाँ पर अगर आप values पूट करेंगे कि आप पूट करेंगे मालों minus 2, minus 3, minus 4 उन सब का pre-image नहीं मिलेगा तो इसका मतलब यही हुआ न कि हमारा domain और सरी हमारा co domain और रहे दूने एक्वल नहीं है मतलब इदर के जितने भी elements तो का pre-image नहीं बन रहा आप यहाँ लिख सकते हो कि for all y belongs to real number हमारा x belong नहीं कर रहा है real number पे ठीकर रहा है जब x हमारा belong नहीं कर रहा है ठीक है लेकिन इस वाले case में किया था कि y की हर एक value के लिए पीछे में x मिल रहा था इसलिए हमारा यह on to था यह पे for all y belongs to r हमारा x belong कर रहा था इसलिए हमारा यह क्या था on to था range हमारा code domain से equal था यहाँ पे क्या होगा यहाँ पे आपका जो range है वो equal नहीं होगा code domain से जब code domain से equal ही नहीं है तो यह हमारा on to नहीं है it is not on to on to नहीं है नहीं है आप बोल सकते हो कि minus two belong to code domain जो minus two हमारा code domain belong कर रहा है ठीकर minus two of code domain not have pre-image in domain मतलब minus two जो हमारा है या minus one को code domain में है उसका pre-image हमारा domain में नहीं है therefore it is not on to function ठीकर एक छोटा से example भी देखर इसको आप पुरूफ कर सकते हो ठीकर ना इससे note on कर लें इसके बाद हम question no.8 करेंगे question 8 देखते हैं इसमें given let a and b b sets show that if such that a cross b tends to b cross a such that if a b equal to may b is by executive function मतलब यहां पर हमारा function यहां पर जो है अब यहां में बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा जो function आपका है ना a cross b है यह function किस पर बंदा है b cross a पे पहले इससे पहले आपने जितने भी पढ़े तो कैसा था वहाँ पे कुछ ऐसा होता था कि मतलब कोई function है और रियल नंबर से रियल नंबर पर बिलॉंग कर रही है function है natural से यहाँ पर कर रहा था बट यहाँ पर क्या है यहाँ पर आपका सेट जो आपका a b सेट है यहाँ पर कार्टेशन के फॉर्म में किवें ठीक है ना तो आप अपने accordingly कोई भी दो सेट ले लेते हैं अपने accordingly ना for example सेट ए को माल लिया हमारा यह 12 है और सेट बी को हमने माल लिया सपोस्थ 34 हमने माल लिया ठीक है तो पहले आप a cross भी निकालो एक cross b क्या निकलेगा 13 है ना क्रॉस यह कार्टेशन प्रड़क्ट तो आपको आता ही हुआ 13 की आएगा फिर यहाँ पर 14 आएगा ठीक है ना फिर एक cross b का b cross a पे बंड़ा है सपोस्च यह हमारा क्या है a cross b के लिए है और यह हमारा b cross a के लिए a cross b में क्या था आपका 1314 यह हमारा 13142324 ठीक है ना और b cross a में आपका थरी 132 ठीक है ना फिर 41 फिर हमारा 42 है अब कुश्चन में क्या बोला है कि आपको बताना है कि यह आपका बाइजक्टिव फंक्शन है बाइजक्टिव मतलब यह हमारा वन वन भी है और हमारा यह ऑन टू भी है बहुत सिंपल है अब जो हमारा क्या बी है मतलब जब यह हमारा वन वन भी है और वन टू भी है और उन टू भी है यह दोनों है therefore it is it is bisective function ठीक है न यह हमारा bisective function है समझ में आगी बात ठीक है न यह से नोट अंगर लें इसके बाद हम question no.9 करेंगे ठीक है question 9 में आपका है let f such that n tends to a defined by जो function आपको यहाँ पे define क्या हुआ है और question में क्या पूछा जा रहा है कि state whether the function is bisective justify your answer ठीक है न जो function आपका ही bisective है या नहीं इसको justify करना है और function हमारा defined है natural number to natural number ठीक है देखो एक बात भ्यान से समझेंगे यहाँ पे यहाँ पे fn equal to में क्या गिवान है n plus 1 by 2 if n is odd n by 2 if n is even ठीक है और n हमारा natural number ठीक है तो अगर मैं पहले practical बताना चाहता हूँ उसके बात फिर मैं आपको यहाँ पे theoretical समझाओंगा कि हमारा यह one one है या नहीं है देखें यहाँ पे question में क्या बोला है कि n जब मेरा odd है तो हमारा condition क्या n plus 1 by 2 है चलो ठीक है यहाँ से odd एक number 1 लेता हूँ तो 1 यहाँ put करूँँगा तो 1 plus 1 by 2 कितना आएगा 1 तो 1 पे कितना आगे आपका 1 आगे ठीक कितनी बाते देखो अगर मैं एन के जगा 1 पूट करूँगा तो 1 plus 1 टू 2 by 2 कितना आएगा 1 तो 1 आगे ठीक है अब मैं even लेता हूँ even यहां पर क्या है 2 है अगर मैं यहां पर 2 put करें तो 2 by 2 कितना हैगा 1 तो 2 पर भी क्या रहा 1 आ रहा है एक example काफी है देखो 1 पर भी 1 आ रहा है 2 पर भी 1 आ रहा है इसका मतलब क्या होए 1 1 तो नहीं है 1 1 तो फेल कर गया और चिकर लेते हैं चला हम एक और नमबर 3 लेते हैं 3 यहां put करेंगे तो 3 प्लस 1 कितना हैगा 4 4 को 2 से डिवाइड करेंगे कितना हैगा 2 2 आगे ठीक है अगला हमारा even number क्या है 4 4 को अगर मैं यहां put करेंगे 4 by 2 कितना हैगा 2 तो 4 पे भी कितना रहा 2 आ रहा है similarly अगर आप यहां 5 put करेंगे तो 5 plus 1 by 2 3 आएगा 6 put करेंगे यहां पर even number 6 यहां put करेंगे तो 3 आएगा तो 5 पे भी 3 आ रहा है और 6 पे भी 3 आ रहा है तो clearly हमें समझ में आगे गि हमारा 1 1 नहीं है अगर आप directly दिखाना चाहते है 1 1 के लिए तो आप एक ही चीज काफी है 1 1 के लिए आप यहां लिख सकती है लिख सकते है f1 अगर यहां लिखते है तो odd के लिए है न तो odd के लिए कितना है 1 plus 1 by 2 equal to में 1 आ रहा है और even के लिए f2 लेते हैं आप यहां पे f2 put करना है कितना है मुझेंअ को डोमेन है Not really? सब्सक्राइब काने सब्सक्राइब करें दिए सब्सक्राइब करेंग the फिर्बशनट्व में मेず बुक्राइब है ठीक है एक तरीका हैसे भी आप डार्इक लिए कर सकते हैं अब उसके बाद क्या है आप यहां पर यहा daha नच्टahah नइच्रal नंबर पर तीखा ना ना नच्र Ahh पर कर रहा है और हम पहले किसके लिए रहे है और्ड कि लिए लिए आंद के लिए द्øक लिए लिए यह दोनों ग5 एक जब घर में अंटु प्लस वन बाई 2 आएगा है ना यहाँ पर n2 पुट करने में n2 प्लस 1 बाई 2 आएगा यह 2 तो कैंसल हो जागा फिर 1 1 कैंसल तो यहाँ से n1 इक्वल्टू कितना n2 आ गया ठीक है ना आपको दिखके लग रहा होगा चाहिए यहाँ पर n1 वाले पार्ट के लिए इवन के लिए ठीक है ना अब इवन के लिए अगर यहाँ पर f of n1 ले लूँगा इक्वल्टू में f of n2 ले लूँगा तो इसका मतलब क्या हुआ ओड के लिए function n by 2 है यहाँ पर कितना आएगा में हमने लेट कर लिया कि n1 जो हमारा है n1 बिलॉंग कर रहा है ओड में ठीक है न और n2 जो हम किसके लिए है इवन के लिए ठीक है न यहाँ यहाँ किसके लिए है ओड के लिए n1 किसके लिए है ओड के लिए चाहँ आप ऐसे लिए दो हमारा क्या ओड है और n2 हमारा क्या इवन है तो n1 जा हमारा ओड है तो f of n1 कितना आएगा n1 प्लस 1 बाइटू इक्वाल टू इक्वाल टू को में इवन वाना है तो यहाँ पर कितना आएगा n2 बा तो में वन बात समय माई अब देखो यहाँ पर नना इन वन इकॉल टु घ। आँगीrant ञहने बिल्कुल भी नहीं और क्या है यह हमारा नहीं होता न तो यहाँ एस मे हमरा अगर N1 equal to n2 हुआ है case 2 में n1 equal to n2 हुआ है तो यहां भी हमारा क्या होना च्छिए था n1 equal to n2 होना च्छिए बट नहीं हुआ ठीक है न जितने भी case है case और है fourth case में ले सकते हो case 4 में हमारा क्या है अब यहां पर n1 को हमने क्या n by 2 है यहां पर कितना है का n1 by 2 होगा n2 को अपने क्या मान है odd तो इसके लिए n2 plus 1 by 2 आएगा n2 plus 1 by n2 plus 1 by 2 2 से 2 cancel होगी है तो यहां पर n1 equal to n2 plus 1 है न तो n1 minus n2 equal to 1 यहां पर भी आपका नहीं हुआ n1 equal to n2 नहीं हो रहा है बतलब यहां पर भी कि आपका n1 not equal to n2 हो रहा है यहां भी n1 not equal to n2 हो रहा है टीक है न लेकिन एक बात बताना चाहता हूं मैं इन दोनों case में कोई एक case से वुल्टे लोगों है काफी है क्योंकि यहां पे आप और इवेने यह भी आप्वलएद में अदि न न वन वन फंक्शन यह हमारा वन वन फंक्शन नहीं है जब वन वन नहीं है तो हमारा बैजेक्टिव कहां सोगा बैजेक्टिव के लिए वन वन भी होना चाहिए और अन्टू भी होना चाहिए लेकिन यह हमारा वन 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 नहीं है तो हमारा यह बैजेक्टिव नहीं होगा ठीक आपका इमेज यहां बनता रहेगा यहां पर कोई बचेगा इन जिसका प्रिमेज ना बने सारे आपका इमेज बनेगा अब खुद से सोचे ना और के लिए यहां पर पूट करते चले जाओ और इवन आने पर यहां पर इमेज बनता चला जाएगा बात समयारी निया मतलब कोड़ो में जितने भी एलेमेंट से सबका प्रिमेज बनेगा तो यह हमारा ऑंटू है बट यह हमा प्तौन करें करें इसके बाद हम सबक्ते हैं मतलब यह मिलाकर आद सी ना हो पाए इसनॐ मैं बता देता हूं ठीक है ना रिकलिंब कोॉलो हमने देक्स होता तो ऑड के लिए काम करोगे तो आप if n को माले न y तो y is equal to odd के लिए कि या हमारा n plus 1 by 2 है n plus 1 by 2 है यह function of n है इससे function of y बना लो cross multiply करें कितना आएगा 2y आएगा n plus में 1 आएगा ठीक है न तो n equal to कितना हो जाएगा 2y minus का 1 अब यहाँ पे देखो y की y हमारा क्या है natural number ही तो है इमेज 1 है बिल्कुल सही है अगर यहाँ पर odd में आप क्या पूट करते हो 3 put करते हो 3 2 6 6 में 7 क्या 5 ठीक है न तो 3 पर देखो 5 होगा 3 का पर इमेज अमारा क्या 5 है बिल्कुल है 5 है न देख रहा हो ना समझना पार रहा है न तो यहाँ पर मेंशन कर सकते हो कि जितने भी y है y belongs to natural number उसके लिए हमारा जो यह n है वो भी belong कर रहा है natural number पर ठीक है तो यहाँ पर range code में से क्वोल हो रहा है हमारा क्या है on to है यह तो odd के लिए किया अगर मैं even की बात करूँ तो even में हमारा क्या है y is equal to कितना आएगा n by 2 even के लिए y is equal to हम क्या ले लिए n y 2 cross multiply कर दो तो 2y equal to 2 में n means n equal to कितना आगया 2y आगया खुद यहाँ पर देखो y हमारा कहां भी लोग कर रहा है natural number पर अभी even के लिए even में आप जितने भी y यहाँ पर क्या बिलोग कर रहा है even के लिए बिलोग कर रहा है y जो हमारा बिलोग कर रहा है natural number पर किस के लिए कर रहा है यहाँ पर even के लिए कर रहा है y जो बिलोग कर रहा है natural number पर किस के लिए कर रहा है odd के लिए कर रहा है अगला even 2 की बाद कितना 4 आएगा? 4 पुट करने में कितना आएगा? 8 है ना? अगर यहाँ पर 4 है ना? तो 4 का पीछे में जो बनेगा, यहाँ पर कुछ 8 रहा होगा. ठीक है ना? देखो यहाँ पर 8 पुट करोगे यहाँ पर, 8 पुट करोगे even पर, तो 8 पुट कितना आएगा 4? तो 8 पे कितना जाएगा? 4 ही तो जाएगा? बास सब्ज़ में? तब यहाँ पर y जो हमारा 4, all y बिलॉंग जो कर रहा है हमारा natural number पे, जो y बिलॉंग कर रहा है natural number पे, उसके लिए जितने भी ends है, सारे के सारे end भी हमार natural number पे भी wrong कर रहा है, तो यहाँ range equal to में code में mention कर दो, यह हमारा on to be, अप ऐसे भी mention कर सकते हो, तो चलिए ठीक है से note down कर लिए आप, question 10 देखते है, question 10 में given, आपका a जो given है, r minus real number से 3 को minus कर दिया है, अब b जो आपका है, real number से 1 को minus कर दिया, function defined आपका a to b है, और function क्या given है, x minus 2 upon x minus 3 given है, ठीक है, तो question में पूछ रहा है, is f is 1, 1 and on to, justify your answer है, का यह 1, 1 और on to है, हाला कि यह question आप खुश से करने के like हो चुके हैं, लेकर इसमें कोई परिशानी की बात नहीं है, बस इतनी बात दखो, function defined a to b पे है, but a जो हमारा क्या है, उसमें से real number है, real number में से 3 को उमने minus कर दिया, 3 minus करने क्या मतलब हुआ, 1 minus करने क्या मतलब हुआ, वो अभी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है ना, अब यहाँ पर समझें, अगर मैं बात करूँगा, 1-1 की बात करूँगा, पहले तो 1-1 के लिए बात करना है, तो 1-1 के लिए अगर लेट कर लेंगे, x1 और x2, ठीक है ना, यह दोनों कहां बिलॉंग कर रहा है, इस a में, a to b है, तो यह हमारा पहले डोमेन है, तो डोमेन में हमारा बिलॉंग कर रहा है है ना, अब इल्कुल दिहान से समझेंगे, तो यहाँ पर कितना हैगा, f of x1 आएगा, equal to में कितना हैगा, आपको f of x2 आएगा, के लिए इतनी बात है, f of x1 का मतलब यह हुआ, कि हमारा यहाँ पर कितना हैगा, x1 माइनेस में 2, upon x1 माइनेस में 3, और f of x2 का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर कितना हैगा, x2 माइनस में 2, upon x2 माइनस 3, ध्यान समझें, यहाँ पर जो माइनस कर राख है, x1, x2 दोनों कहां विलॉง कर रहा है, A में belong कर रहा है A में real number है लेकिन उसमें 3 नहीं है वज़ए यह है कि यहाँ पर X1 के place पर 3 नहीं है सकता यह X2 के place पर 3 नहीं है सकता 3 आने पर क्या हो जागा यह not define हो जागा नीचे 0 आजागा न आप X1 की value 3 ने ले सकते हो X2 की value 3 ने ही ले सकते हो X1 X2 belong कर रहा है A में बट A क्या है R मैनस में 3 है समझा गया यह मैनस का मतलब यह हुआ इसके बारे में क्या है आगे बताऊंगा ठीक है cross multiply करेंगे cross multiply करने में कितना आएगा यहाँ पर देखते हैं X1 इंटू में X2 हो जाएगा फिर इसको minus करेंगे minus में 3X1 फिर plus इसको minus किजेगा यहाँ multiply करने पर इतनी वहल हो गई यह minus में 2X1 minus में 2X2 हो जाएगा और minus plus plus में 6 हो गया ठीक है यह multiply करने पर X1 इंटू में X2 फिर यहाँ minus में 2X1 फिर minus 3X2 minus 3X2 और यह minus minus plus हो गया ठीक है तो minus plus का 6 cancel हो गया आपका X1 X2 से X1 X2 cancel हो गया बचा है यहाँ पर किया आपको minus का 3X1 और minus का 2X1 इधर आने पर कितना हैगा minus का X1 हो जाएगा minus 3X2 यह minus जागा प्लस हो जाएगा minus 3 plus 2 कितना हैगा minus में X2 यह cancel हो गया means X1 equal to में X2 हो गया मतलब यह हमारा क्या है it is 11 यह हमारा 11 function है 1-1 clear होता है onto का लिए का करना हमें FX को Y माले ना है लेट कर लिया हमने FX को हमने माले य तो Y is equal to FX हमारा क्या है X minus 2 है X minus 2 upon X minus 3 है function FX function of Y बनाओ cross multiply करेंगे तो YX minus 3Y is equal to X minus 2 X is set कर दो यह yx minus max is equal to minus 3 को करना है minus का plus का 3y minus में 2 x को आमान निकाल लो y minus 1 equal to 3y minus 2 यहां से x की value कितनी आ गई 3y minus 2 upon y minus में 1 देखें यह on to के लागे न अब देखो यहां पे on to का है डिफाइन होता है code domain से यह हमारा क्या है यह हमारा domain है code domain होता है code domain b यहां पे है उसमें से r हमारा क्या है r में से 1 minus है मतलब यहां पे y की value हम 1 put नहीं कर सकते हैं ठीके न 1 put करते ही हमारा not defined हो हो जाएगा ठीके न अब यहां पे simply कोई बात नहीं है y जो हमारा belong कर रहा है b में ठीके न आप यहां पे कहले को for all y जो belong कर रहा है b में उसके लिए x आपको belong करेगा a में y कुछ भी value put कर दो 1 को छोड़ कर क्योंकि यहाँ पर हमारा क्या है यह भी real number है और यह भी real number है ठीकर ना इस real number पे पहले वाले में 3 नहीं है 3 को छोड़ कर मतलब वालो 0 है 1 है 2 है 4 है 4.5 है minus 1 minus 1.5 सारे number है बट पहले वाले में 3 नहीं है अब बाद वाले में 1 नहीं है 0 है 2 है 2.5 है 3.5 है कुछ भी number ले लो यहाँ पे 3 नहीं होगा minus 1 minus 2 इस तरह की number है इसमें जितने भी points है सारे number को y को यहाँ पूट करो 1 छोड़ कर यहाँ पे 1 नहीं है 1 को छोड़ कर इसमें जितने भी values है सारे values को पूट करो उसका pre-image पीछे में X मिलेगा आपको अब इतना बताने जोट नहीं है मुझे पता है इतना पूसमें आ चुका है आप simply यहाँ लिग देना आप यहाँ यहाँ लिग देना आप इसी तरीकी से solve कर लेना ठीक है बट मैं डारेक्ट बता रहा हूँ यह हमारा वन वन नहीं होगा क्योंकि यह रियल टू रियल है ना डारेक्ट बता रहा हूँ बट आप वह ऐसे को से कर लेना अगर मैं यहाँ सबोज 0 है यह 1 है यह 2 3 है यह minus 1 minus 2 minus 3 है ठीक है ना सबोज आपने यहाँ पर यहाँ पर हमारा 0, 1, 2, 3, 4 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 अगर आपने x की प्लेस पर 1 पुट किया तो 1 की पावर 4 कितना आएगा 1 आएगा ठीक है ना अगर x की प्लेस पर आपने minus 1 पुट कितना आएगा plus 1 ही आएगा दो different element का same image आगे हमारा one one नहीं है ठीक है यह on to क्यों नहीं होगा आप यहाँ पर देखें x की place पे इधर में positive value पुट करें तब भी हमारा answer positive आएगा जितने भी negative है सारे negative की value यहाँ पुट करो तब भी answer हमारा क्या देगा positive देगा 0 पर 0 आएगा 0 पर 0 आएगा सारे positive की value positive आएगी जितने भी negative value पुट करो negative का power 4 भी क्या पॉजिटीव आएगा सारा का सारा positive आएगा लेकर यहाँ जितने भी negative है उसका pre-match नहीं बनेगा जैसे minus 2 है minus 2 का pre-match बनेगा ही नहीं जब बनेगा नहीं तो हमारा on 2 होगा नहीं मतलब यह हमारा तो one one है not one one not on two इना तो one one है नहीं on two है ठीक है ना तो 11 में आपका जो डी is the correct answer f is neither one one nor on two डी हमारा correct answer है जो one one भी नहीं है on two भी नहीं है इसके बाद 12 भी देख लेते हैं 12 में क्या given आपका function defined है real to real है ठीक इतनी बात है उसके बाद fx is equal to me क्या आपका 3x है ठीक है ना अब इसमें पूछा जा रहा है कि क्या बताए चूज करना correct answer को तो आप यह देखके समझ में आगे हमारा one one है real से real है ना अब real से real है तो अब यहाँ पर आप x की value जो भी put करो ना उसकी y मतलब उदर value मिलेगी मिलेगी और क्या मिलेगा आपको यह उनिक image मिलेगा आप ऐसा भी देखरो यहां पे f of x1 equal to me क्या f of x2 करेंगे आप तो कितना आएगा 3x1 equal to me 3x2 आएगा है ना cancel x1 equal to me कितना x2 आगया यह यह हमारा one one है बास समझो वन पुट करेंगे तो one पे three आएगा मानस one पे मानस three आएगा zero पे zero आएगा हना two पे six आएगा मानस two पे क्या मानस six सबकी अलग-अलग image बनना है जितने भी element है सबका unique image बनना ठीक है ना यह तो मारा one one है on two भी होगा on two इसली होगा कि code open में जितने भी elements होगे ना सबका pretty image बनेगा आप खुछ से check कर लेना रहे क क्योंकि fx को हम क्या मानते y मानते y equal to me three x होगा है ना तो यहां से x की value कितनी होगई y by three y की जो भी value put करोगे ना सबका pretty image पीछे आपको x में मिलेगा तो code open में जितने भी element से सबका pretty image है मतलब यह हमारा on two भी है ठीक है ना इसके लिए कौन सा होगा हमारा सही यह पार्ट सह of function के साथ में और invertible function बहुत important topic है लेकिन invertible function जो आपका है आने वाला जो 1.3 है अगर आपको अच्छे समझ में नहीं आएगा जब तक आपको one one on two नहीं आया होगा तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि इसका introduction जो part four है और जो part five है यह दोनों वीडियो को आप बहुत अच्छे से watch कर लें और वो दोनों वीडियो को watch कर रहा कि होंगे तो बासमझ में आरी आपको तो आप से क्रिवेस्ट है अगर चैनल पर नहीं हो है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दें ठीक है अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो अपने करते हैं वही हमारे लिए एक क्या है इनफॉर्मेशन है कि आपको कितनी बात समझ में आ रही है देखो मैं जो भी वर्क कर रहा हूं तो वह वर्क मेरा जना फुरुटफूल हो रहा है या नहीं हो रहा है यह मुझे कैसे मालम चलेगा वह सारी के सारी बात आपके कॉमेंट क प्रेस किया है इतना पता है और मैं पुलिट ट्राइ करूंगा कि उसके मैं रिप्लाइ आपको कर पाऊं ठीक है ना ओल दी वेडिवेस बाय गुद्ला गुड़नाइट